सब्सक्राइब केजिए इन्फराटेक यूट्यूब शैनल को और इस बैल आइकन को दबाईए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब शैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को लेट्स गेट स्थार्टेड इसवीडियो में हम आपको बताने वाले हें आई डियल की new smartphone launch की बारे मैं इंडियन मार्केट में अपने latest 3 नीव smartphone लॉंच कर दिये हैं चाइनीज मेनुफेक्ट्रिंग कमपनी ट्रांजन होल्डिंग की पार्टनर कमपनी आइटल ने अपने थ्री नए स्मार्ट फॉन आइटल ए 45 आइटल ए 22 और आइटल ए 22 प्रो को इंडिया में लॉछ किया है आईटल ए 22 आइटल ए 45 का असपेक्ट रिशीयो 18 रिशीयो 9 डिया गया है डिस्प्ले में और आइटल A22 Pro और ITEL A22 में Qualcomm Snapdragon 210 चिपसेट दिया गया है ITEL handset खरीदने पर Reliance Jio की तरफ से 2200 का instant cashback voucher भी दिया जा रहा है अब हम आपको बताते हैं इन तिनों स्मार्टफॉन के specifications, price और launch offers के बारे में ITEL A45 की इंडिया में price 5999 रुपीज है यह handset midnight black, grey, rose gold कलर में वेचा जाएगा ITEL A22 की इंडिया में price 5999 रुपीज है और यह smartphone grey, champagne gold और midnight black कलर में मिलेगा ITEL A22 Pro smartphone की price की बात करें तो इन तीनों में यह सबसे महंगा smartphone है जिसकी price 6499 रुपीज है और यह smartphone आपको red, champagne gold और matte black कलर वेरियंट में मिलेगा तीनों यह handset की बिक्करी start हो चुगी है price के बाद अब launch offers की बात करें तो ITEL कंपनी के तीनों smartphone पर Reliance JioCart 2200 रुपीज वाला instant cashback दे रहा है Jio users अगर cashback का लाब उठाना चाहते हैं तो उने 198 यह 299 रुपीज का recharge कराना होगा recharge के बाद आपको MyJio app से 50 रुपीज कीमत के 44 vouchers मिलेंगे इन vouchers को आप 198 यह 299 के recharge के साथ यूज कर पाएंगे एक बार में किवल एक ही voucher का यूज किया जा सकेगा अब बात करते हैं सबसे पहले ITEL A45 के specifications की तो dual sim 4G support smartphone में Android 8.1 Oreo Go Edition दिया गया है ITEL A45 में 5.45 इंच की HD plus IPS full screen display दी गई है जिसका resolution 720p into 1440p दिया गया है इसका aspect ratio 18 ratio 9 है और बहतर performance के लिए इस handset में MT6739 WA quad core processor दिया गया है और इसमें 1GB RAM दी गई है इसके साथ इसमें 8GB internal storage दी गई है जिसे micro SD card के सरी 128GB तक expand किया जा सकता है camera features की बात करें तो इसमें dual rear camera setup दिया गया है एक sensor 5 megapixel का दूसरा VGA sensor होगा selfie video calling के लिए 5 megapixel का front camera भी दिया गया है connectivity features की बात करें तो इसमें Wi-Fi, Bluetooth, GPS, Micro USB port और 3.5 mm headphone jack मिलेगा back panel पर fingerprint sensor मिलेगा और power backup के लिए 2700 mAh की बैटरी दी गई है अब बात करते हैं ITL 822 के specifications की तो dual sim ये भी smartphone है और इसमें भी android 8.1 or you दिया गया है इसकी display 5 inch की FWVGA plus display दी गई है जिसका resolution 480p into 960p होगा बहतर performance के लिए Snapdragon 210 chipset दिया गया है 1 GB RAM दी गई है और इसमें भी rear camera 5 megapixel का और selfie camera 2 megapixel का दिया गया है इसे smartphone में 8 GB internal storage दी गई है जैसे microSD card के जरीए 32 GB तक expand किया जा सकता है और इसमें भी wifi, bluetooth, GPS, micro USB port और 3.5 mm headphone jack जैसे connectivity features भी दिये गई है और इसकी battery 2400 mAh की दी गई है अब बात करते हैं ITEL A22 Pro smartphone के specifications की तो ये भी dual sim 4G support करता है और इसमें भी Android 8.1 Oreo Go Edition दिया गया है इसकी display भी 5 इंच की FW VGA Plus दी गई है जिसका resolution 480p into 960p दिया गया है इसका aspect ratio 18 ratio 9 है बहतर performance के लिए इसमें Snapdragon 210 quad core processor दिया गया है 2GB RAM दी गई है और 16GB internal storage दी गई है जैसे micro SD card के जरीए 32GB तक expand किया जा सकता है इसमें photography के लिए 5MP का rear camera, selfie के लिए 2MP का front camera दिया गया है और इसमें भी WiFi, Bluetooth, GPS, Micro USB port, 3.5 mm headphone jack जैसे connectivity features भी दिये गई है और इसकी बैटरी 2400mAh की दी गई है प्लाल इस वीडियो में इतना ही उम्मेद करते हैं आप को ही वीडियो समझ में आ गया होगा, अगर फिचर में आप इसी टाइप के तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए और जो भी आप फ्यूचर में देखना चाहते हैं वो कमेंट करके बता सकते हैं मैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्याबाद